Prabha's kitchen recipe में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं हरी मटर को पूरे साल के लिए किस तरह से स्टोर करके रखा जाता है। तो चले शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक, शेयर ज़रूर करें। ये हमने एक किलो हरी मटर ले लिया है। मटर हमने बड़े दाने का लिया है। अगर बड़े दाने का हो तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, अगर छोटे दाने का होगा तो भी चलेगा। गैस पर हमने एक बड़ा भगोना चढ़ा दिया है और इसमें हमने आधा भगोना पानी डाल दिया है। अब इसको हम ढक देंगे। तो ये पानी हमारा खौलने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक और ये जो हमने हरी मटर रखी है उसको डाल देंगे। गैस को हम इस समय बंद कर देंगे। अब इसको हम ढक देंगे। ढक के पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। ये दूसरा भगोना ले लेंगे और इसमें भी आधा भगोना ठंडा पानी ले लेंगे। ये नॉर्मल नल का पानी है, क्योंकि इस समय तो ऐसे भी बहुत ज़्यादा ठंडक पड़ रही है। अगर आपके पास फ्रिज का पानी है तो उसको भी ले सकती हैं। तो ये पाँच मिनट हो गया मटर को रखे हुए। तो आप देखिए कितना सुंदर कलर आया है और देखने में कितना अच्छा लग रहा है, कितनी शाइनिंग है इसमें। तो अब एक छन्नी ले लेंगे और इसको हम इस तरह से छान करके इस ठंडे पानी में डाल देंगे। ये पूरे साल इसी तरह से हरा बना रहता है। जब भी आप फ्रीज़र से निकालेंगी तो ये इसी तरह से हरा आपको दिखाई पड़ेगा। ज़रा सा भी इसका कलर चेंज नहीं होता है। एक बार आप रखेंगी तो ये मेरी गारंटी है कि आप हर साल रखेंगी, क्योंकि हम हमेशा रखते हैं। अभी मेरे फ्रीज़र में कम से कम चालीस किलो मटर रखा हुआ है, क्योंकि हम बराबर स्टोर करके रखते हैं। हम ग्रीन वैली मटर नहीं खाते हैं, इसी को ही खाते हैं और हमेशा स्टोर करके रखते हैं। तो ये हम इसको हटा देंगे पानी को। अब ये हमने डाल दिया ठंडे पानी में। तो आप देखिए कितनी अच्छी हो गई है मटर हमारी। अब इसको ढक करके हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो इसको ढके हुए पाँच मिनट हो गया है। तो देखिए हमारी सारी मटर नीचे बैठ गई है। तो इसको साइड में रखते हैं। अब एक बाउल ले लेंगे और ये जो छन्नी से हमने पहले छाना था उसी छन्नी को ले करके इस तरह से हम छान लेंगे। ये देखिए, अभी तो आपको हमने इस तरह से स्टोर करने के लिए बताया है कि फ्रिज में रख के स्टोर कर लीजिए। अभी मैं अगला वीडियो बनाऊंगी तो आपको नॉर्मल स्टोर करने के लिए बताऊंगी कि उसको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम एक इस तरह से कॉटन कपड़ा ले लेंगे। हमें कॉटन कपड़ा ही लेना है, सिंथेटिक कपड़ा नहीं लेना है। अब ये जो मटर हमने रखा हुआ है इसके ऊपर हम डाल देंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसको हमें धूप में नहीं डालना है, ना पंखे में डालना है, बस नॉर्मल ही ऐसे ही आप कमरे में डाल दीजिए और 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। क्योंकि ये थोड़ी मटर है तो इसलिए हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ेंगे। अगर ज़्यादा हो तो उसको आप एक घंटे के लिए छोड़ सकते हैं। तो ये देखिए 15 मिनट हो गया इसको छोड़े हुए, इसके पानी अच्छे से कपड़े ने सोख लिया है। अब हम एक इस तरह से बैग लेंगे जिसमें ये ऊपर जिप बनी हुई होती है, यही वाला बैग ज़्यादा अच्छा है। अगर ये आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप नॉर्मल पॉलीथीन में भी भर करके रख सकती हैं। अब इसको हम चारों तरफ से इस तरह से समेट लेंगे। तो देखिए पानी इसका अच्छे से सूख गया है। अब एक इस तरह से चम्मच ले लेंगे बड़ा और ये पॉलीथीन लेंगे और इसमें भर देंगे। बहुत ही आसान है, कोई इसमें टाइम नहीं लगता है बनाने में। बस आलस की बात है कि अगर आप आलस नहीं करेंगी तो पूरे साल हरी मटर का मज़ा लेंगी। अगर आप एक बार रखिएगा तो हमें ज़रूर याद करिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपने मटर रखा तो कैसा लगा आपको, अगली बार भी मटर आप रखेंगी या नहीं रखेंगी। क्योंकि जब इसका स्वाद मुंह में लग जाएगा ना तो ग्रीन वैली मटर नहीं खाएंगी। तो इसको हमें पूरा नहीं भरना है, इस तरह से थोड़ा खाली ही रखना है थोड़ा सा। तो ये देखिए ये इस तरह से हमने पैक कर दिया। इसको अच्छे से हमें पैक करना है। ये देखिए खुल गया, ये हम पैक कर दे रहे हैं। ये देखिए, और आप जब पॉलीथीन में अगर रखती हैं तो उसको अच्छे से आप बांध दीजिएगा। ये देखिए हो गया ना पैक। और कलर देखिए कितना अच्छा है, आपको ग्रीन वैली में ये कलर नहीं मिलेगा। तो अब हम दूसरा भी भर लेते हैं इसी तरह से।
तो ये देखिए, ये हमारी मटर तैयार हो गई है रखने के लिए। अब इसको हम उठा करके फ्रीज़र में रखना है, फ्रिज में नहीं रखना है। इस चीज़ का भी ध्यान रखना है हमें कि हमें फ्रीज़र में रखना है। तो ये देखिए, आप फटाफट बनाइए और रखिए, और अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक, शेयर ज़रूर करें। Thank you, good day. फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ।